हेलो फ्रेंज, हाई, वल्कम टू मैं चैनल, एम टेक मोना वॉल पे सो फ्रेंज, आज मैं आप लोगो एक फिर से मोटिफेशनल टॉपिक के उपर वीडियो बनाने जा रही हूँ जो आज का टॉपिक है, वो है डॉक्टर एपीजी अब्दुल कलामची की कुछ मोटिफेशनल टॉप्स को आज में वीडियो में शेर करने जा रही हूँ तो दोस्तो चले वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो एपीजी अब्दुल कलामची ने कहा था इंतिसार करने वाले को उतना ही मिलता है जितना कोशिश करने वाले छोड़ देते हैं अगर तुम सूरज की तढ़ा चमकना चाते हो तो पहले सूरज की तढ़ा जलना सीखो जिस दिन हमारे सिग्निचर ओटोग्राफ में बड़ल जाए मान लेजिए आप कामियाब हो गए इंसान को कथिनायों की आफशिक्ता होती है क्योंकि सफलता का आनन उठाने के लिए ये जरूरी है ब्लेक कलर की भावनात्म ग्रूप से बुरा होता है लेकिन हर ब्लेक बोर्ड पिडाठियों की जिन्देगी ब्राइट बनाता है प्यार करने के लिए तो वो जिन्देगी भी कम पर जाती है पता नहीं लोग नफरत के लिए वक्त कैसे निकाल लेते है खुश रहा करो परिशान होने से कल की मुश्किले दूर नहीं होगी वलकि आज का शुकुन भी चला जाता है आत्म विश्वास और कड़ी मेहनत असफलता नामक बिमारी को मारने के लिए सबसे बढ़िया दवाई है मैं सुन्दर नहीं हूँ पर मैं अपना हाथ उसकी तरफ बढ़ा सकता हो जिससे मदद की जरूरत है क्योंकि सुन्दरता की जरूरत दिल में होती है चेहरे पर नहीं मुझे पुड़ा बिश्वास है कि जब तक कोई बिफलता की करवी का गोली को स्वात नहीं स्चक लेता तब तक कोई सफलता के लिए परियाप्त आकाशाद नहीं कर सकता फर्टल जिम्मेडारी उठाए उन चीजों के लिए काम करे जिन में आपको भरोसा है अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो फिर आप अपनी किस्मत दूसरे लोगों के हवाले कर रहे है महनत सीरियों की तरह होती है और भग लिफ्ट की तरह किसी समय लिफ्ट तो बंध हो सकती है पर सीरिया हमेशा उचाई की तरफ ले जाती है खुश रहने का बस एक ही मंत्र है उम्मीद बस खुद से रखो किसी और इनसान से नहीं खर की दरवाजे चोटे दरवाजे से ताला चोटा ताले से चाबी चोटी पर चाबी से पूरा खर खुल जाता है चोटे चोटे बिचार बड़े बड़े मतलाव ला सकते है खुद की तरक्की में इतना वक्त लगा दो कि किसी दूसरे की वुराई करने का वक्त ही नहीं मिले आप अपना भविश्य नहीं बदल सकते पर अपनी आदते तो बदल सकते हैं और बदली हुई आदते आपकी भविश्य बदल देगी सब कुछ खोकर भी अगर आप में कुछ करने की हिम्मत है तो समझ लेजिए अपने आपने कुछ भी खोया नहीं अभी तक तो दोस्तों ये था एक डॉक्टर एपी जी अबदिलकलाम जी के कुछ मॉटिफेशनल थॉट्स जो हमारे लाइज में बहुत सारे पडिवर्टन ला सकते हैं और बहुत सारे पॉजरिब ठींकिंग भी दे सकते हैं दोस्तों वो बहुत ही अच्छे इंसान थे वो प्राक्तर राष्ट्रपती थे एक बिज्यानिक थे वो उसके अंदर जितनी भी काबिले थे उसको हम दिल से सल्यूट करते हैं उसने जो मौटिफेशनल थोस हमें कहा है उससे हमारी जो लाइफ की निगरिविटिस है वो सब दूर हो सकती है दोस्तों आप लोग को ये मौटिफेशनल वीडियो कैसा लगा जरूर बताना और अगर आपको ऐसे ही मौटिफेशनल वीडियो चाहिए तो मेरी चैनल को ऐसे ही आप लोग मेरी वीडियो को देखते रहना और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और अगर अच्छे लगा है तो वीडियो को एक लाइक और कॉमेंट सरूर कर देना ओके फ्रेंस ठेंक यू एन हमेशा पॉजिटिव सोचो पॉजिटिव होगा और लाइफ में तब निगेटिव इडियो आपके पास आने से भी दर जाएंगे क्योंकि जब कोई पॉजिटिव इनसान हमेशा पॉजिटिव इडियो के साथ आगे बढ़ते हैं तो उसके पास कुछ भी नेगेटिव ठोस आते भी नहीं है और अगर आते हैं तो वो दूर चला जाता है इसलिए दोस्तों जैसे कि हम अगर बिमार होते हैं तो वो बिमारी हमें कब छूपाते हैं जब हम विक होते हैं अगर हम weak नहीं हो रहेंगे तब हमें कुछ भी बिमारी छूबी नहीं पाएगी उसी तरह अगर हम लोग positive सोच के साथ आगे बढ़ते हैं जिन्दगी में तो कभी भी निगिरी thoughts हमें छूबी नहीं पाएगे और हमेशा ऐसे ही positive बने रहो और हमेशा खोश रहो कल क्या होगा किसी ने नहीं जाना पर आज जो है उसमें जियो आज की जो सुकून है उसमें जियो जब आज आज आप सुकून से जियोगे आज आज आप जब अच्छा करोगे तभी आपका भबिश्य वहाँ पे ही निर्भर करता है तो दोस्तों भबिश्य के बारे में सोच कि टैंशन से मत रहो जो हो गया उसे कभी और होने मत देना जो हो गया उसे छोड़ो जो हो रहा है उसके उपड़ आप डिपेंड करो उसको अच्छा बनाओ तभी आपका future भी अच्छा बनेगा परफेक्ट बनेगा और जो आपका गोले उसको भी आपको सरूर मिलेगा ओके फ्रेंज आज का वीडियो का टॉपिक यही था ओके थैंक यू एन बाबाई